Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में मैं दे रखा है कि एक bullet है जो कि 25 ग्राम का है, हॉरिजॉन्टली फायर किया जा रहा है और जाके बैलिस्टिक pendulum जिसका मास 5 केजी है उसमें जाके एम्बेडेड हो जा रहा है। और बोल रहा है कि यदि CENTRE OF MASS इस pendulum का राइज कर जाता है 10 सेंटीमीटर, तो 10 सेंटीमीटर से तो स्पीड ऑफ bullet क्या होगी। तो let us suppose ये CENTRE OF MASS है और ये हो गया हमारा 10 सेंटीमीटर से राइज। ये जो अराउंड है वो कितना है, 10 सेंटीमीटर हमने मान लिया, 10 सेंटीमीटर से राइज हो गया। अब हम कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? सबसे पहले तो मोमेंटम कंजर्व होगा इस पूरे सिस्टम में। यदि हम इस bullet और बैलिस्टिक pendulum को एक सिस्टम कंसीडर कर ले, यदि हम ये दोनों हमारा एक सिस्टम है तो नेट एक्सटर्नल फोर्स इस सिस्टम पे जीरो लग रहा है। जब नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो लग रहा है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, तो मोमेंटम भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में क्या होगा, कंजर्व होगा। मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसके पास एक डायरेक्शन होता है, तो हॉरिजॉन्टली मोमेंटम क्या होगा, कंजर्व होगा। तो जब हॉरिजॉन्टली कंजर्व होगा तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम से क्या लिख लेंगे, वो लिख लेंगे। Let us suppose इसका मास हम स्मॉल एम मान ले, इसका मास हमने कैपिटल एम मान लिया। वेलोसिटी इसकी v है, let us suppose इसको जो वेलोसिटी मिलेगा वो सम कैपिटल V होगा। तो हम कैसे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम से लिख लेंगे, m v is equal to m capital V। तो capital V is equal to क्या हो जाएगा, which is the velocity of, यहाँ भी हमने एम कैपिटल V लिखा है, बट ये जो bullet है वो जाके क्या कर रहा है, एम्बेडेड हो जा रहा है इसमें, तो इसलिए ये क्या होगा, ये मास जो होगा m plus m होगा। आफ्टर collision ये मास जो होगा एम्बेडेड हो जा रहा है, तो इसलिए m plus m और इन दोनों की कंबाइंड वेलोसिटी कैपिटल V होगी। वो कैपिटल V जो होगा हमारा small m by small m plus capital M into small v के इक्वल हो जाएगा। यहाँ स्मॉल एम क्या है हमारे पास, वो मास है 25 ग्राम, जिसको हम केजी में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 0.025। ये मास कितना हमारे पास 5 केजी, तो ये हो जाएगा मास 0.025, 0.025 प्लस 5 केजी। और जो वेलोसिटी दे रखी है वो कितनी दे रखी है, सिंपली v दे रखी है कि ये v velocity से जा रहा है, तो इसकी वेलोसिटी क्या हो गई, स्मॉल v हो गई। तो यहाँ से हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 0.025 divided by 5.025 small v। तो ये जो वैल्यू आएगी हमारे पास स्मॉल v by 201 आ जाएगी। अब क्या हो जाएगा हमारा, ये तो हमारे पास आ गया इन दोनों की कंबाइंड वेलोसिटी कैपिटल V। तो कैपिटल V जो है उसकी वजह से इसमें काइनेटिक एनर्जी डेवलप होगा। इनिशियली बैलिस्टिक पेंडुलम रेस्ट में था, जैसे ही बुलेट जाके इम्बेड हुआ वैसे ही इस बैलिस्टिक पेंडुलम में काइनेटिक एनर्जी डेवलप हो जाएगा। तो एनर्जी कंजर्वेशन से हम कैसे कर लेंगे, अब लिखेंगे according to conservation of energy हम क्या लिख सकते हैं, conservation of energy. Conservation of energy से हम क्या लिख सकते हैं, हाफ एम वी स्क्वायर। अब जो मास है चूंकि स्मॉल एम भी, भी जाके यहाँ एम्बेडेड हो चुका है तो ये हो जाएगा small m plus capital M, और इन दोनों की कंबाइंड वेलोसिटी क्या है, capital V, half M V square which is kinetic energy, this is equal to M G H. तो स्मॉल एम जाके एम्बेडेड हो गया है जी, और जिस हाइट तक राइज करेगा वो हमने लिख लिया एच। चूंकि एनर्जी का कोई डायरेक्शन नहीं होता है तो ज़रूरी नहीं है कि जो, हम्म, इसमें डिस्प्लेसमेंट होगा वो इसी डायरेक्शन में होगा। यदि वो ऊपर भी राइज कर रहा है तो एनर्जी की तो कोई, कोई डायरेक्शन नहीं होती है, इसकी वजह से इसमें एनर्जी प्रोड्यूस हुआ है और वो एनर्जी किसी भी फॉर्म में कंजर्व होनी चाहिए। तो वो एनर्जी किसी भी फॉर्म में क्या है, कंजर्व है। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ भी small m plus capital M है, यहाँ भी small m plus capital M है, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ से जो राइज हुआ है वो कितने में कितने का राइज हुआ है, टेन सेंटीमीटर राइज हुआ है। तो टेन सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट वन मीटर। तो यहाँ से ये आ जाएगा हाफ वी वेलोसिटी क्या आ गई, वो कैपिटल वी जो आ गई small v by two hundred one. तो यहाँ से ये आ गई small v by two hundred one whole square, this is equal to g की वैल्यू होती है टेन, जो राइज हुआ है वो टेन सेंटीमीटर हुआ है तो मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो point one zero metre which is point one. Velocity of bullet v है तो v square is equal to यहाँ से क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा two zero one into two zero one, two zero one का square into two into ten into point one क्या हो जाएगा वन, ये वी स्क्वायर आ गया। तो v is equal to क्या हो जाएगा, square root of two zero one into two zero one into two. तो यहाँ से ये आ जाएगा टू जीरो वन रूट टू। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू हमारे पास आएगी, तो ये वैल्यू आएगी two eighty four point two metre per second. तो ये हमारी वेलोसिटी ऑफ बुलेट आ गई two eighty four point two metre per second. वो वेलोसिटी कौन सी वेलोसिटी है, ये वाली वेलोसिटी है, वेलोसिटी ऑफ बुलेट। और यही हमसे पूछा गया था, find the speed of bullet.